Hello friends, welcome to my YouTube channel. हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम CITS 2021-22 जो न्यू बैच के स्टूडेंट हैं, इनके लिए हम दूसरी वीडियो बनाने जा रहे हैं, जिसमें आज हमारे टॉपिक का जो विषय है वो विषय है कि कोर्स से संबंधित सिलेबस कैसे डाउनलोड करें। ठीक है, देखिए बच्चों, कोई भी कोर्स को करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि हमें पढ़ना क्या है, कितना पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। देखिए, किसी भी कोर्स को देने के लिए, किसी भी कोर्स को करने के लिए अगर आपको पता चल जाए कि हमें इस टॉपिक को कवर करने के लिए कितना टाइम अलॉट है, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, ठीक है, कैसे पढ़ना है, तो आप उन चीज़ों को अच्छे से कवर कर सकते हैं। देखिए, मैंने देखा कि जब बच्चे जाते हैं तो सबसे ज़्यादा उनको जो प्रॉब्लम आती है, उनके मन में 2 से 4 क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा ऊहापोह की स्थिति में रहते हैं। इसलिए मैंने सोचा कि हम क्यों ना इन चीज़ों को बांटकर जो है वीडियो बनाएं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन बच्चों के मन में क्या होता है कि सर मेरा सिलेबस क्या है, ठीक है, सिलेबस क्या है और सिलेबस को कहाँ से डाउनलोड करें। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन बच्चों के मन में होता है कि सर आप ये बताइए कि हम कहाँ से पढ़ें, कैसे बुक्स को, कौन सी बुक को प्रेफर करें, ठीक है, कैसे डाउनलोड करें। तो बुक से रिलेटेड जो CITS से संबंधित जो बुक्स हैं उनको कैसे पढ़ें, क्या, कैसे कवर करें। ठीक है, काफी सारे ऐसे लोग हैं आपको बता देंगे कि ये खरीद लो, वो खरीद लो, वो खरीद लो। मैं आपको बिल्कुल करेक्ट वे में बताएँगा कि आपका किस तरीके से कम इन्वेस्टमेंट में आपको अच्छा आउटपुट मिल सके। तो दूसरा क्वेश्चन कि सर बुक्स क्या है या स्टडी मटेरियल्स हैं, इसको हम कैसे डाउनलोड करें, क्या करें, ये दूसरा क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड होता है कि सर मार्क्स किस प्रकार से दिए जाते हैं, कितना सेशनल मार्क होता है, कितने के प्रैक्टिकल्स होते हैं, कितने की ट्रेड थ्योरी होती है, कितने का हमारा पीओटी होता है। तो ये बच्चा मन, बच्चे के मन में ज्यादा क्वेश्चन रहता है। ठीक है, और चौथा क्वेश्चन होता है कि सर क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं, क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है। तो ये सारे जो है, ये जो हमने चार क्वेश्चंस की बात की है बिल्कुल वेरी बेसिक क्वेश्चंस हैं, बट बच्चों को मैं देखता हूं कि जब हंसी आती है या कभी-कभी गुस्सा भी लगती है काफी बार, और कहीं ना कहीं बच्चों का भी एक रहता है कि वो नहीं समझ पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं एक वीडियो बना दे रहा हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आप देख के सारी चीजों को अच्छे से समझ सकते हैं। सिलेबस कैसे डाउनलोड करना है, आपको बुक्स कहाँ से अवेलेबल होगी, मार्क किस प्रकार से मिलते हैं, कितने नंबर्स का पेपर होना है, उसमें कितने थ्योरी आनी है, कौन-कौन से ऑनलाइन मोड में होगा, कौन सा ऑफलाइन मोड में होगा, इन सारी चीजों की जानकारी आपको हम दो से तीन वीडियो में प्रोवाइड करा देंगे। आज का जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है सिलेबस, कि हम आप जिस ट्रेड में CITS करने जा रहे हैं, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ना है और उस सब्जेक्ट में क्या-क्या पढ़ना है। तो ये जो हमारी आज जितनी भी देर की वीडियो होगी उसमें हम सिलेबस से संबंधित टॉपिक्स पर ही आपके लिए चर्चा करेंगे। तो देखिए, अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस को डाउनलोड करने के लिए आपको हमेशा कहां पर जाना है, C S T A R I। कौन सी वेबसाइट पर जाना है, C S T A R I। ये आपकी central staff training and research institute है जिसका हेड ऑफिस कोलकाता में है। तो इसकी वेबसाइट पर आप जाएंगे तो आपको हमेशा क्या डाउनलोड होगा, सिलेबस। कैसे डाउनलोड करेंगे और हमें क्या-क्या पढ़ना है वो सारी चीजें आपको हम एक्सप्लेन करने का प्रयास करते हैं, फिर आपको डाउनलोड करके दिखाएंगे और आपका सिलेबस कहाँ-कहाँ कैसे है वो सारी चीजें आपको बताएंगे। देखिए, आप लोगों ने आईटीआई कर रखी होगी, किसी ने डिप्लोमा कर रखा होगा, किसी ने बीटेक कर रखा होगा, बट बेसिकली ये जो आपका CITS course है यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, आईटीआई है, जिसको सीटीएस भी बोला जाता है, ठीक है। तो सीटीएस आपके दो सीटीएस को दो ट्रेड्स में डिवाइड किया गया। आपने आईटीआई में पढ़ रखा होगा, पहला जब फैमिलराइजेशन विद आईटीआई आता है तो उसमें आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। एक आपकी कौन सी होती, इंजीनियरिंग ट्रेड्स, इंजीनियरिंग ट्रेड्स, और दूसरा आपका क्या होता है, नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड्स। अब हम बात करते हैं कि इंजीनियरिंग ट्रेड क्या है। देखिए, जो कुछ ट्रेडों को उन्होंने इंजीनियरिंग ट्रेड में रखा, कुछ नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड, जैसे आपका कंप्यूटर हो गया, कोपा हो गया, आपका क्या कहते हैं कटिंग एंड सुइंग टेक्नोलॉजी हो गया, आपका फैशन डिजाइनिंग हो गया, तो इन सारे ट्रेड्स को जो है नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड के अंतर्गत कैटेगराइज किया गया है। और दूसरा आपका इंजीनियरिंग ट्रेड है, जैसे आपका फिटर हो गया, आपका वेल्डर हो गया, आपका इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया, इलेक्ट्रीशियन एंड वायरमैन हो गया, तो ये सारी जो ट्रेड्स हैं इनको इंजीनियरिंग ट्रेड्स के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है। अब आप, अभी मैं आपको CSTRI पे ले जाऊंगा तो आप की ट्रेड इंजीनियरिंग है या नॉन इंजीनियरिंग, वहां से आप देख के तुरंत जान सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद अब देखिए, नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड में आपको CITS के अंतर्गत कितने सब्जेक्ट्स को पढ़ना है। तो सबसे पहला सब्जेक्ट आपका क्या होगा, ट्रेड, ठीक है। आपके ट्रेड में क्या है, तो आपको ट्रेड थ्योरी, ट्रेड प्रैक्टिकल पढ़ना होगा ट्रेड से रिलेटेड। उसके बाद फिर आपको क्या पढ़ना होगा, आपका एक सब्जेक्ट होता है सॉफ्ट स्किल, ठीक है, सॉफ्ट स्किल आपको पढ़नी होगी। और थर्ड आपको क्या पढ़ना होगा, आपको पढ़ना होगा ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी, यानी जिसको आप पीओटी भी कहते हो। ये तीन सब्जेक्ट आपको यहाँ पर कवर करना पड़ेगा, ठीक है। ट्रेड में आपका क्या होगा, ट्रेड थ्योरी होगी, ट्रेड प्रैक्टिकल होगा। सॉफ्ट स्किल में आपकी थ्योरी होगी, थ्योरी का भी पेपर होगा, थ्योरी का प्रैक्टिकल भी होगा। ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी में आपकी थ्योरी होगी और आपका प्रैक्टिकल होगा। तो नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड के स्टूडेंट्स को इतना पढ़ना है। अब इंजीनियरिंग ट्रेड्स की बात करते हैं तो इंजीनियरिंग ट्रेड में फिर हम दो ग्रुपों में आते हैं। यहाँ पर दो ग्रुप बांटा गया है, एक बांटा गया है draughtsman group, draughtsman group draughtsman group में जैसे आपका डीएमसी हो गया, आपका डीएमएम हो गया, आपका रोडा हो गया, तो इन सबको हम ड्राफ्ट्समैन ग्रुप बोलते हैं, ठीक है। और ड्राफ्टमैन ग्रुप के अतिरिक्त जो जो सारे ग्रुप होंगे एक्सेप्ट देन ड्राफ्टमैन, उनको हम दूसरे स्लेट में रखते हैं। तो ड्राफ्टमैन ग्रुप वाले क्या क्या पढ़ते हैं, इनका ट्रेड रहता है, इनको ट्रेड थ्योरी पढ़नी है, ट्रेड में क्या पढ़ना है, थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी से रिलेटेड आपको प्रैक्टिकल्स पढ़ने हैं। उसके बाद फिर आपको क्या पढ़ना है, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी तो सबके लिए कॉमन है। अब यहाँ पर आपके लिए वर्कशॉप साइंस, वर्कशॉप साइंस आपके लिए एक अलग सब्जेक्ट के रूप में दिया गया, ड्राफ्टमैन ग्रुप वाले बच्चों को पढ़ना है। और कैलकुलेशन वो आपका अलग सब्जेक्ट है, यानी आपका कैलकुलेशन का अलग पेपर होगा और आपका साइंस का जो पेपर क्या होगा, अलग होगा। तो इस प्रकार से चार सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, ठीक है। अब प्रैक्टिकल आपका किसका किसका होगा, ट्रेड पढ़ोगे तो ट्रेड थ्योरी और प्रैक्टिकल आपका ट्रेड में ही होगा, ठीक है। वो आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग में होता है, आपका ड्राइंग वगैरह बनानी होती है, जो भी है ट्रेड से रिलेटेड आप जानते होंगे। फिर आपका ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी में क्या होगा, प्रैक्टिकल होगा और आपका थ्योरी होगी, थ्योरी का पेपर होगा। एक्सेप्ट देन ड्राफ्टमैन ग्रुप जो बच्चे हैं वो क्या क्या पढ़ेंगे, वो ट्रेड पढ़ेंगे, तो ट्रेड से रिलेटेड ट्रेड थ्योरी पढ़ेंगे और ट्रेड प्रैक्टिकल पढ़ेंगे। उसके बाद उनका दूसरा पेपर क्या होगा, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस, यानी कैलकुलेशन और साइंस एक में ही आएगी और दोनों पढ़ना होगा और एक ही में आएगी, ठीक है ये। और तीसरा सब्जेक्ट इनका क्या होगा, तीसरा सब्जेक्ट ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी होगा और उसके अतिरिक्त इनको क्या पढ़नी होती है, इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़नी होती है। तो आपको हमारे इस वीडियो से इतना तो पता चल चुका होगा कि हमें क्या-क्या पढ़ना है। अब थोड़ा सा वेट करिए, आपको हम अभी कंफर्म करा देते हैं कि आपकी ट्रेड कौन सी है, आप कैसे देखेंगे, वो भी आपका भी हम सी एस टी आर आई पे आपको ले चलेंगे तो तुरंत कंफर्म हो जाने वाला है। अब देखिए इंजीनियरिंग ड्राइंग में जो एक्सेप्ट देन ड्राफ्टमैन ग्रुप के बच्चे हैं वहां पर इंजीनियरिंग ड्राइंग के सिलेबस भी दो प्रकार से हैं। एक ग्रुप फर्स्ट का सिलेबस है, ठीक है, इसमें 21 ट्रेड्स आती हैं और ग्रुप सेकंड का एक सिलेबस है जिसमें तीन ट्रेड को रखा गया है, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन एंड वायरमैन, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन एंड वायरमैन के जो स्टूडेंट हैं उनको क्या क्या पढ़ना है, तो उनको ग्रुप सेकंड वाला इंजीनियरिंग ड्राइंग का सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के स्टूडेंट को ग्रुप सेकंड वाला सिलेबस पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक वाले बच्चों को ग्रुप सेकंड वाला सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। तो ये तीन ट्रेड के जो बच्चे हैं इनको जो ग्रुप सेकंड का जो हमारा सिलेबस है जो सी एस टी आर आई में दिया गया है वो पढ़ना पड़ेगा। बाकी जो अन्य ट्रेड के बच्चे हैं 21 ट्रेड, इनको ग्रुप फर्स्ट का सिलेबस पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारा कुछ है engineering trade, non engineering trade. तो अब आपको समझ में आ गया कि हमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं। अब आपके अंदर दूसरा क्वेश्चन आपके मन में उठ रहा हो कि सर आपने इतना बता दिया, अब हम सिलेबस कैसे डाउनलोड करेंगे? तो सिलेबस डाउनलोड करने में आपका कुछ नहीं है, आपको क्या जाना है, गूगल पर जाएंगे और गूगल पर जाकर आपको C S T A R I type करना है। क्या टाइप करेंगे? C S T A R I. जब C S T R I type करेंगे तो इस तरीके से जो है आपके सामने वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। यहां पर आपको लिखा होगा C S T R I Kolkata, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर आपका क्या है, यहां पर आपका C I T S syllabus, C T S syllabus, short term syllabus, A T S syllabus, ठीक है। तो देखिए आपको इंजीनियरिंग ट्रेड और नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड के बारे में अगर ज्यादा जानना है तो सीटीएस सिलेबस का मतलब बेसिकली जो आप आईटीआई कर रहे हो उसी को सीटीएस बोला जाता है। तो सीटीएस सिलेबस, अगर आईटीआई का सिलेबस आपको पता करना है तो आप यहां पर जाओगे, ठीक है। अब आईटीआई का सिलेबस देखिए दो ग्रुप में बटा हुआ, ये जितनी आपको ये सिक्सटी फोर, ये आपको देखिए सेवेंटी सिक्स ट्रेड दी गई हैं, ये आपकी इंजीनियरिंग ट्रेड्स है। ये जो नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड्स को देखना है तो आपको देखिए क्या पर करना पड़ेगा, यहाँ पे नॉन इंजीनियरिंग पे क्लिक करोगे तो ये देखो जितनी ट्रेड्स आ गई आपकी, ये आपकी 62 ट्रेड्स क्या हो गई आपकी नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड में हो गई। तो आपको इंजीनियरिंग ट्रेड है, नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड आपकी है, आपको पता करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप आसानी से पता कर सकते हैं। आईटीआई का सिलेबस डाउनलोड करना है किसी बच्चे के लिए तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। बेसिकली हम CITS के लिए वीडियो बना रहे हैं तो CITS सिलेबस कैसे डाउनलोड करेंगे वो आपको बताएंगे। तो CITS सिलेबस में जाएंगे और CITS सिलेबस में देखिए हम लोग क्लिक कर दिया, एक बार ओपन हो जाने दीजिए। CITS सिलेबस में हम लोगों ने क्लिक कर दिया। अब CITS सिलेबस में एक दिया गया है सिलेबस फॉर कोर स्किल। देखिए ये सिलेबस फॉर ट्रेड टेक्नोलॉजी की पहले बात कर लेते हैं। तो आपको ट्रेड प्रैक्टिकल क्या पढ़ना है, आपको ट्रेड थ्योरी क्या पढ़नी है और कितनी देर पढ़नी है, कितने घंटे उसके लिए आपको अलॉट है, वो सारा जो है आपको मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए कोई हमारा बच्चा है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस का बच्चा है, सीएसए का बच्चा है, तो सीएसए पे क्लिक करिए। अब देखिए यहाँ पर खुल के आपका सामने आ जाएगा। देखिए दो मिनट एक मिनट वेट करिए, खुल के आपके सामने आ जाएगा और इसमें सारा जो है आपका सीएसए से रिलेटेड जो ट्रेड रिलेटेड आपका सिलेबस है वो यहाँ पर आपका खुल के आ जाएगा। एक मिनट वेट कर लीजिए, तब तक खुल जाने दीजिए, तब तक देखिए सिलेबस खुल रहा है। एक मिनट, एक मिनट।
उसके बाद बात करते हैं फिर यहाँ पर कोर स्किल है। कोर स्किल सबको डाउनलोड करना है, लेकिन इसमें आपके लिए क्या काम की चीज है वो आपको हम बता देंगे, ठीक है। तो देखिए ये पहले हमने सी, अ, कोपा का खोला, इस प्रकार से आपकी जो ट्रेडें हैं आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जितने सारे पेज हैं आपके, आपके ट्रेड में जितने पेज हैं, इस सारा ट्रेड से रिलेटेड सारा जो है 32 पेज है, ये सारे पेज जो है आप लोग प्रिंट आउट करके अपने पास रख लीजिए। यहाँ पर देखिए पहले पेज में आपको क्या दिया गया है, पहले पेज में आपका कोर्स से रिलेटेड चीजें दी गई हैं, आप एक बार पढ़ लीजिएगा इसको, ठीक है। सेक्टर कौन सी है, क्या है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको क्या दिया गया है, जनरल, यहाँ पर जनरल चीजें आपको दिया गया है, ठीक है। आपको यहाँ के लिए कितना घंटे अलॉट किया गया है, तो आपको ट्रेड प्रैक्टिकल के लिए 640 घंटे आपके लिए अलॉटेड हैं, आपके लिए ट्रेड थ्योरी के लिए 240 घंटे आपको मिलने हैं, प्रैक्टिकल के लिए आपको 100 घंटे सॉफ्ट स्किल में, थ्योरी प्रैक्टिकल के लिए आपको 100 घंटे, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी प्रैक्टिकल के लिए आपको 320 घंटे अलॉटेड हैं और ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी थ्योरी के लिए आपको 200 घंटे का समय अलॉट है। तो इस प्रकार से जो आपका ये कोर्स स्ट्रक्चर बना है ये 1600 घंटे का आपका कोर्स स्ट्रक्चर है। फिर आपको नेक्स्ट पेज में आओगे तो यहाँ पर आपकी मार्किंग स्कीम क्या है, इसको हम एक बार एक्सप्लेन भी कर देंगे, लेकिन यहाँ पर आप मार्किंग स्कीम को भी आसानी से पढ़ सकते हो। देखिए आपका ट्रेड थ्योरी का 100 मार्क्स का होना है, ट्रेड प्रैक्टिकल 200, ठीक है। तो सारी चीज उसके लिए इंटरनल असेसमेंट के लिए आपके कितने मार्क हैं, ठीक है, फुल मार्क्स कितने हैं, एग्जाम में आपको पासिंग मार्क कितने लाने हैं, इंटरनल असेसमेंट में कितने मार्क आपको लाने हैं, तो सारी चीज है आपको यहाँ पर दिया गया है कि आपको ट्रेड प्रैक्टिकल के लिए 60%, ट्रेड प्रैक्टिकल वो चाहे आपका ट्रेड हो, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी हो या सॉफ्ट स्किल प्रैक्टिकल हो, वहां पर आपको 60% कवर करना ही है। बट अदर सब्जेक्ट के लिए बात किया जाए तो आपको 40% लाना है, जो जैसे ट्रेड थ्योरी हो गया आपका, क्या कहते हैं, सॉफ्ट स्किल थ्योरी हो गई या ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी थ्योरी हो गई, तो वहां पर आपको कितना लाना है, वहां को आपको 40% नंबर लाने ही लाने हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ से जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद देखिए फिर आपका जो है ये क्या चालू होगा आपका, देखिए आपको जो टीचर पढ़ाएंगे उनकी क्या क्वालिफिकेशंस हो सकती है ये आप देख सकते हो यहाँ से। उसके बाद फिर देखिए आपका नीचे क्या दिया हुआ है, आपको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। ये आपका प्रोफेशनल स्किल में ट्रेड प्रैक्टिकल आपको कौन-कौन से करने हैं और आपको ट्रेड थ्योरी में क्या-क्या पढ़ना है, ये सारी नॉलेज जो है आपको यहाँ से हो जाएगी। तो जिस प्रकार से हमने एक बार कोपा के लिए आपको बताया है, सीएसए ट्रेड के लिए बताया है, इस तरीके से आप लोग अपनी अपनी ट्रेड्स के लिए इसको डाउनलोड करके और आप क्या कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, एक बार इसको देख सकते हैं। तो आपके माइंड में जो एक फिगर बन जाएगी कि हमें इस पूरे साल में किन-किन टॉपिक्स पर मेहनत करनी है जिससे हमारे एग्जाम में अच्छे नंबर आ जाएंगे। तो ये तो बात रही ट्रेड थ्योरी और ट्रेड प्रैक्टिकल से रिलेटेड। उसके बाद मैंने क्या बताया कि सी एस टी आर आई पे जाकर आप क्या करेंगे, कोर स्किल पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप कोर स्किल पर क्लिक करेंगे वो आपके पास आ जाएगा। अब कोर स्किल में पहले हम वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस वाले बच्चों को बताते हैं कि क्या पढ़ना है। तो हमने वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस में बताया था कि दो ट्रेड में आपका बटा हुआ, एक क्या बटा हुआ है ड्राफ्टमैन ग्रुप, और दूसरा क्या बचा हुआ है, ब-, बचा हुआ है एक्सेप्ट देन ड्राफ्टमैन ग्रुप। तो देखिए ड्राफ्टमैन ग्रुप में कौन-कौन से बच्चे आएंगे, ये सारा चीज आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्या है नाम्स वगैरह, कौन-कौन से टीचर आपको पढ़ा सकते हैं, उनकी क्वालिफिकेशन क्या होगी। देखिए यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए ग्रुपिंग की गई है, group number first. Group number first में carpenter, foundryman, sheet metal worker, all welder, trades, ठीक है, ये सारी जो 21 ट्रेड्स हैं, tool and die maker, mechanic, mechanic, machine tool maintenance, mechanic tractor, ये जो सारे बच्चे हैं, ये 21 ट्रेड्स के जो बच्चे हैं, ये आपका ग्रुप फर्स्ट में आएगा, और ये जो तीन ट्रेड के बच्चे हैं ये ग्रुप सेकंड में आएगा। तो आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए जो ये 21 ट्रेड में अगर आप आ रहे हो तो आपको ग्रुप नंबर फर्स्ट का जो है इंजीनियरिंग ड्राइंग का सिलेबस डाउनलोड करना है, फॉलो करना है। अगर आप electrician, wireman, instrument mechanic, electronic mechanic के बच्चे हो तो आपको ग्रुप सेकंड का जो है सिलेबस क्या करना है, फॉलो करना है। ये बात रही इंजीनियरिंग ड्राइंग से रिलेटेड, कहां पर सिलेबस है वो आपको हम बता रहे हैं। देखिए उसके बाद हम डब्ल्यू एस सी की बात करें तो डब्ल्यू एस सी की देखिए बात करते हैं यहाँ से, ये लर्निंग आउटकम है, आपको हम जब एक सिलेब टॉपिक वाइज जो है सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस करेंगे तो आपको सारी चीजें बताएंगे। अब देखिए syllabus for workshop calculation and workshop science आपका पेज नंबर एट से शुरू होता है। ये ड्राफ्टमैन ग्रुप ऑफ ट्रेड का है। ड्राफ्टमैन ग्रुप ऑफ में कितने ट्रेड्स आएंगे? ड्राफ्टमैन मैकेनिकल हो गया, ड्राफ्टमैन सिविल हो गया, आर्किटेक्चरल ड्राफ्टमैन हो गया, सर्वेयर वाले बच्चे, इंटीरियर डिजाइन एंड डेकोरेशन वाले बच्चे, या RODA reading of drawing and arithmetic वाले बच्चे, जो इन ट्रेड्स इसको फॉलो करेंगे। कौन कौन सा सिलेबस है उनका, पेज नंबर एट पे जो वर्कशॉप कैलकुलेशन से संबंधित आपको टॉपिक्स दिए गए हैं, ठीक है, इतने सारे टॉपिक्स दिए गए हैं। उसके बाद नीचे साइंस का टॉपिक आपको दिया गया है, ठीक है, तो ये वाला सिलेबस आपको फॉलो करना है। तो पेज नंबर एट से आप लोग नोट कर लीजिए पेज नंबर टेन तक ये सिलेबस जो दिया गया है ये किसके लिए है, ये ड्राफ्टमैन ग्रुप्स ऑफ ट्रेड के लिए। अब ड्राफ्टमैन ग्रुप ऑफ ट्रेड में जो इंजीनियरिंग ट्रेड के बच्चे नहीं आते हैं उनको कहां से फॉलो करना है, तो यहां पर लिखा है not applicable for draftsman group of trades, ठीक है, फ्रैक्शन हो गया, परसेंटेज हो गया, अलजेब्रा हो गया, मेंसुरेशन हो गया, तो ये सारी चीजें जो है आपको कवर करना है किसको, जो एक्सेप्ट देन ड्राफ्टमैन ग्रुप है, ठीक है। अब ग्रुप फर्स्ट के लिए आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग का सिलेबस दिया गया है, ठीक है, ग्रुप फर्स्ट वाले बच्चे डाउनलोड कर अपना प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख लेंगे। देखिए बहुत सारा आप सोचिए कि हम स्कोर स्किल को पूरा प्रिंट आउट कर रहे हैं, मत कराइएगा, क्या आप बाद में कंफ्यूज हो जाएंगे। आपकी जो ट्रेड से संबंधित है आप उन्हीं का प्रिंट आउट करिए, बाकी अगर पूरा आपने निकलवा भी लिया है तो उनको फाड़ के फेंक दीजिए, कोई मतलब नहीं, आप अपने ट्रेड का रखिए, अदरवाइज आप कंफ्यूज होते रहेंगे, हमेशा कंफ्यूज होते रहेंगे, ठीक है। तो ये पढ़ना है। अब ग्रुप सेकंड वाले बच्चों का देखिए इसके नीचे से स्टार्ट हो रहा है, तो ग्रुप सेकंड वाले बच्चे पढ़ लेंगे। अब दूसरी बात अगर हम करें तो अब बचे नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड वाले, उनको क्या पढ़ना है, तो उनका सॉफ्ट स्किल का सिलेबस क्या है, तो उसके नीचे देखो इनका सॉफ्ट स्किल का सिलेबस दिया गया है, कितने नंबर का पेपर होना है, ठीक है, पासिंग मार्क कितना होगा, ये सारी चीजें लिखी हैं, आप पढ़ के आप लोग निकाल के प्रिंट आउट अपने पास रख लीजिए। आपको कम्युनिकेशन पढ़ना है, सेल्फ मैनेजमेंट पढ़ना है, ठीक है, क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है, वो हम टॉपिक वाइज जो है, सब्जेक्ट वाइज जो है अलग एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। आज आपको सिलेबस कौन आपको प्रिंट आउट करके अपने पास निकलवा के रख लेना है बस, ठीक है। तो ये हो जाएगा, यहाँ से आप अपना निकलवा लेंगे पेज नंबर 21 तक आपका है। उसके बाद फिर जो सबके लिए कॉमन है वो नीचे आता है आपका ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी का सिलेबस, ये common for all CITS trade है, तो पेज नंबर 23 से लेकर, ठीक है, बाकी जितना आपका देखिए सिलेबस दिया गया है ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी का, वो सबको आपको क्या कर लेना है, निकाल लेना है। तो हमें उम्मीद है कि अब आप लोग समझ चुके होंगे कि आपका सिलेबस कहाँ से कहाँ तक है और आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो भैया मेरी मेरा कहने का उद्देश्य है, आपको इस वीडियो बनाने का हमारा उद्देश्य ये है कि आपको किस प्रकार से सिलेबस डाउनलोड करना है, और सिलेबस डाउनलोड करके पूरा सिलेबस अगर आपको प्रिंट आउट करके भेज दें तो आप नहीं समझ पाएंगे। लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा देखकर आपका क्या सिलेबस है उसका प्रिंट आउट आप निकलवा के अपने पास रख लेंगे, ठीक है, और उसको चार बार अगर उससे आप नजरें मिलाएंगे, ठीक है, जैसे आप अलग नजरें मिलाते हैं उसी प्रकार से अगर आप अपनी सिलेबस से नजरें मिलाएंगे, आप मुश्किल से दो से तीन दिन नजरें मिला लीजिएगा तो आपका बिल्कुल क्लियर कॉन्सेप्ट हो जाएगा कि हमें क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। फिर आप दूसरे बच्चों के कहनों के चक्कर में नहीं लगोगे अरे यार ये भी पढ़ना है, ये भी पढ़ना है। आपको स्वयं जो है आपको अपना कोर्स याद हो जाएगा। एक बार आपको सिलेबस आपका लर्न हो गया, आपके सिलेबस माइंड में आ गया, तो फिर आप पथ से नहीं भटको, क्योंकि सिलेबस आपको क्या करता है, आपको कीप इन ट्रैक रखता है। आप जैसे आउट ऑफ सिलेबस होने लगोगे तुरंत आपको ध्यान आ जाएगा कि हम देखते हैं इस पेज में तो ये नहीं दिया गया, हम इसको क्यों पढ़े, अच्छा मेरा ये छूट रहा है। तो इस तरीके से सिलेबस का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो बच्चों आपसे हमारा निवेदन है कि आज आपका क्या काम है, आज आप इस वीडियो को देखने के बाद, आज आपने इस ये वीडियो देखी और वीडियो को देखने के बाद आपको क्या करना है कि आपकी सिलेबस से संबंधित आपका जो सिलेबस है उसका आपको प्रिंट आउट लेना। बार बार देखिए मोबाइल से कोई काम नहीं होता, मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली चीजें बताऊंगा, ठीक है। हमारा एक्सपीरियंस जो है CITS के क्षेत्र में वो सारा एक्सपीरियंस आपको मैं देने वाला हूं। सिलेबस आप मोबाइल में मत रखिएगा, कंफ्यूज हो जाओगे। आपको दो तीन चार वीडियो में आप समझ जाओगे कि हमें कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है। उसके बाद जब आप सारी चीजें करके आप एक जगह पर बाइंड करा के और उसको रख लीजिए, फिर आप डे बाय डे पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप आपको बताया, तो आप सबसे पहले डिसाइड कर लीजिए, कहीं कॉपी में नोट कर लीजिए कि हमारा सिलेबस किस नंबर पेज पर है, हमें क्या-क्या प्रिंट आउट करवाना है। उसके बाद किसी भी कंप्यूटर की दुकान पर जाकर आप अपना सिलेबस प्रिंट आउट कराकर अपने पास पहले रख लीजिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो का जो हमारा टॉपिक होगा उस टॉपिक में आपको हम बताएंगे कि किस प्रकार से हमें बुकें कहाँ से मिलेंगी, हमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्या हम कहाँ से मिलेंगे, ठीक है, और हमें क्या-क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, इन सब आगे की चीज़ों के बारे में हम चर्चा करेंगे। फिर आ, क्या कहते हैं, मार्किंग आपका किस प्रकार से होता है, कितने मार्क्स के कौन-कौन से पेपर आते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आपसे चर्चा करेंगे। दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, हमारा आपको ये प्रयास कैसा लगा, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ज़्यादा से ज़्यादा नए बच्चों को हमारी ये वीडियो शेयर करें ताकि काफ़ी नए बच्चे हमसे जुड़ सकें। देखिए अगर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हमसे जुड़ेंगे तो आप विश्वास मानिए कि आपके साथ, आप भले ही अपने घर से 2000 से 3000 किलोमीटर दूर हैं, लेकिन हम अपनी वीडियो के माध्यम से आपको कभी ये एहसास नहीं होने देंगे कि आप अपने घर से दूर हैं या आप जो है भाषा की वजह से किसी चीज़ को जो है आप सीख नहीं पा रहे हो। आप निसंकोच हमें nine one six nine nine one six nine one six seven zero two five पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, उससे आप जुड़ सकते हैं। गूगल फॉर्म का वीडियो के नीचे लिंक दिया गया है, उसको भर सकते हैं, जिससे हम आपको समय समय पर जो है क्या करते हैं, सूचना दिया करें। इसके बाद सिलेबस डिस्कशन करने के बाद हमारा मेन टारगेट जो है हम डब्ल्यू एस सी पर करेंगे और डब, उसके बाद एक बार आपकी पढ़ाई जो है रेगुलर रूप से कंटिन्यू हो जाए, फिर हम पीयूटी के बारे में भी, भी आपसे बहुत सारे डिस्कशन करेंगे और पीयूटी का भी पूरा सिलेबस जो है आपका कवर कराएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।